अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी bakra Eid special Turkish namkeen gosht की रेसिपी, जो एकदम जूसी और टेंडर मज़ेदार सा बनकर तैयार होता है। बहुत ज़्यादा इजी है बनाने में, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने लिया है मटन का गोश्त और इसको चार पीसेस में कट करवा लिया है। इस तरह से देखिए बड़े-बड़े पीसेस में लेना है और ये है पुठ का गोश्त, तो हमें इसको थोड़े से फैट के साथ लेना है। देखिए बिल्कुल साफ़ नहीं लेना, इस तरह से थोड़े से फैट के साथ लेंगे गोश्त बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनेगा। और बड़े-बड़े पीसेस में ही लेना है क्योंकि ये इसी तरह बनाया जाता है। अच्छे से इसको हमने धो लिया है और अब यहाँ पर लेना हमें एक कप फैट यानी चर्बी लेनी है। तो देखिए हमने मटन की ही चर्बी ली है और इसके साथ इसको थोड़ा सा पकाया जाएगा तो बहुत ज़्यादा टेस्ट अच्छा आएगा। अब यहाँ पर एक टीस्पून हमने नमक लिया, एक छोटा चम्मच। तो आधा नमक अभी यूज़ करेंगे, आधा नमक हम बाद में यूज़ करेंगे। तो देखिए पहले आधा नमक को हमने इस पर स्प्रिंकल कर दिया, इस तरह से लगा लेंगे। तो बहुत अच्छे से सभी बोटियों पर लगा लीजिएगा। ये देखिए इस तरह से, तो गोश्त हमारा एकदम जूसी हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर देखिए नमक बहुत अच्छे से अप्लाई कर दिया है गोश्त के ऊपर। तो अब रख लेना हमें कोई भी पैन या फिर कढ़ाई। तो हमने यहाँ पर एक लोहे की कढ़ाई रख ली है और फ्लेम को हमने ऑन कर लिया है। और इसमें हमने ऐड कर देना है जो हमने फैट लिया था, चर्बी ली थी ना, वो चर्बी ऐड कर देंगे और इसको हाई फ्लेम पर थोड़ा सा मेल्ट कर लेना है। तो देखिए इस तरह से हमने इसको मेल्ट कर लिया है और जब इस कलर पर आ जाए ना, गोल्डन से कलर पर हल्का सा क्रिस्पी होने लगे, तब इसको हमें एक प्लेट में बाहर निकाल लेना है। अब जो देखिए ये ऑयल निकला है चर्बी का, तो इसी में हमें गोश्त को यहाँ पर थोड़ा सा रोस्ट करना है। ये देखिए थोड़ा सा इस तरह से ऑयल के साथ इसको पका लेंगे ना, तो जो सारे फ्लेवर है ना गोश्त के, वो इसमें लॉक हो जाएंगे। तो इस तरह से हमने सभी पीसेस लगा देने हैं और देखिए दो से तीन मिनट एक साइड से हाई फ्लेम पर करेंगे, मतलब उलट पुलट करते रहिए आप इसको और सभी साइड से अच्छा सा इसमें एक गोल्डन सा कलर आने दीजिए। तो देखिए इसमें एक गोल्डन सा कलर आ गया है। इस तरह से जब हम करेंगे तो इसके जो फ्लेवर्स हैं सारे, जो टेस्ट है इसमें वो लॉक हो जाएगा। और देखिए हमने यहाँ पर सभी बोटियों को पलट दिया है। अब पलट कर दूसरी साइड में और इस तरह से साइडों में अच्छी तरह से उलट पुलट करेंगे और अच्छे से इसमें एक कलर ले लेंगे। तो यहाँ पर गोश्त में देखिए बहुत अच्छे से कलर आ गया है, ये देख सकते हैं। बस इसमें हमें पकाना नहीं है, सिर्फ इस तरह से इसको थोड़ा सा मतलब कलर लेना है, थोड़ा सा भूनना है। तो देखिए ये ऑयल में अच्छे से भून चुका है। तो बस अब इन पीसेस को हम कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। और रेसिपी पसंद आ रही है प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE भी ज़रूर कर लीजिए। तो देखिए गोश्त को हमने बाहर निकाल लिया है। अब जो फैट बचा है, मतलब जो चर्बी बची है कढ़ाई में, उसमें हम पानी डालेंगे। तो फ्लेम को हमने यहाँ पर बंद कर दिया है और पानी ऐड कर लेंगे। तो दो कप आप इसमें पानी डाल लीजिएगा।
तो हमने यहाँ पर दो कप पानी डाल लिया है। अब इसमें डालेंगे ऑयल, क्योंकि गोश्त को हम पानी और ऑयल में पकाएंगे। तो यहाँ पर हमने दो कप भरकर ऑयल ऐड कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है, सरसों का तेल हमें यूज़ नहीं करना है, रिफाइंड ऑयल में ही इसको पकाना है। मतलब ऑयल में कोई फ्लेवर नहीं होना चाहिए, वही ऑयल हमें इसमें यूज़ करना है। अब इसमें हमने जो बोटियाँ निकाली थी वो ऐड कर देंगे। तो बस इसी तरह ये पानी और ऑयल में पककर तैयार होता है। और पानी डालते हैं ना मुझसे एकदम जूसी हो जाता है गोश्त, बिल्कुल भी कड़क नहीं होता। अब देखिए इसमें जो आधा नमक बचा था वो भी डाल देंगे, क्योंकि हमने पहले गोश्त में नमक ऐड कर लिया गोश्त का। अब इसमें हमने ऑयल वगैरह जो ऐड किया है उसमें भी नमक होना चाहिए, तो हमने इसमें नमक ऐड कर दिया। अब इसको मैं एक उबाल आने देंगे हाई फ्लेम पर। ये देखिए इस तरह से इसमें एक उबाल आने लगा है, कवर करेंगे। और अब इसको हमें चढ़ाना है एक तवे पर, क्योंकि हमें इसको दम में पकाना है। तो देखिए हमने एक लोहे का तवा रख लिया है, आपके पास जो भी तवा है आप वो रख सकते हैं। और तवे को हाई फ्लेम पर गरम कर लीजिए। तवा गरम कर लिया है। अब इस पर हमने कढ़ाई रख दी है इस तरह से। अब फ्लेम को यहाँ पर देखिए हमने कर देना है लो। लो फ्लेम पर हमें इसको पकाना है चार घंटे के लिए। बीच में आप इसको चेक कर लीजिएगा और गोश्त को यहाँ पर पलट दीजिएगा बीच बीच में। तो यहाँ पर देखिए लगभग यहाँ पर तीन घंटे हो चुके थे गोश्त को पकते हुए और आप देख सकते हैं पानी यहाँ पर सारा ड्राई होने लगा है, ऑयल नज़र आने लगा है और गोश्त भी देखिए कितना बेहतरीन सा, कितना प्यारा सा कलर आ गया है। अच्छे से ये टेंडर होने लगा है, आपको देखते ही इस मुंह में पानी आने लगेगा। ये देखिए इस तरह से बहुत अच्छे तरीके से ये गलने लगा है, एकदम टेंडर हो गया है। ये देखिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। तो बस इसी तरह हम सभी बोटियों को यहाँ पर पलट देंगे। तो केयरफुली इसको पलट देना है ताकि टूटे नहीं। और और आज की मेरी ये रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए। फिर से हम इसको कवर कर देंगे लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर आधे घंटे के लिए और मैंने लो फ्लेम पर कवर किया था। और ये देखिए परफेक्टली ये नमकीन turkish namkeen gosht बनकर तैयार हो चुका है। देख सकते हैं आप, बहुत सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा जूसी है। देखिए बिल्कुल भी हार्ड नहीं हुआ है, ऐसा नहीं हुआ मतलब खिंचा खिंचा सा हार्ड हो जाता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो बस इसको हम निकालेंगे एक प्लेट में। ये देखिए हमारा बेहतरीन सा turkish namkeen gosht बनकर तैयार हो चुका है बहुत इजी तरीके से। तो इसको मैं सर्व कर रही हूँ रोगनी नान के साथ, क्योंकि इसका असली मज़ा इसी रोगनी नान के साथ है, इसी के साथ सर्व किया जाता है। तो ये देखिए गोश्त को यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कितना सॉफ्ट गोश्त है। इस तरह से जब हम इसको थोड़ा सा हिलाएंगे अपनी हड्डियों से ये अलग होने लगेगा। तो इसी तरह ये बनाया जाता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। जब आप इसको बनाएंगे ना, सच में आप इसके फ़ैन हो जाने वाले हैं, इतना टेस्टी बन बनता है। और जूसेस इसके इसके अंदर लॉक किए जाते हैं तो उससे इसका टेस्ट डबल हो जाता है। तो इस बकरा ईद पर आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी।
तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SCBRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।